दिवाली का मुहूर्त क्या है?
आप लक्ष्मी जी की बैठे हुए मूर्ति को लाइए और उसकी पूजा कीजिए। जहाँ कहीं पे भी खास तौर से जब पूजन है वो नॉर्थ ईस्ट दिशा में होनी चाहिए।
एक्चुअल में दिवाली थर्टी फर्स्ट को है या एक को है?
तिथि आज अष्टमी है, आज नवमी है, वो उससे निर्धारित होता है। कनक धारा स्तोत्र अगर श्रद्धा, भक्ति और फोकस के साथ है ना, यहाँ मोबाइल बज रहा है, वहाँ बच्चों को बुला रहे हैं, ऐसा नहीं, फोकस वो ही मेंटेन करता है।
दिवाली की तैयारियाँ हम सबने शुरू कर दी हैं। इस त्यौहार को हम खूब धूमधाम से मनाते हैं। इस दिवाली की खुशियों को दोगुनी करने के लिए हम क्या करें, इसके साथ है हमारे साथ एस्ट्रोलॉजर शर्मिष्ठा जी। तो इनसे हम आज जानेंगे कि दिवाली की खुशियों को दोगुनी कैसे करें, क्या करें, कैसे स्पेशल बनाएं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो मैम, मेरा सबसे पहला सवाल तो आपसे ये है कि लोग थोड़ा कंफ्यूज हो रहे हैं कि एक्चुअल में दिवाली थर्टी फर्स्ट को है या एक को है। तो सबसे पहले जनता दिवाली मनाएगी तब जब पहले उसको प, जनता को पता हो कि दिवाली एक्चुअल में है कब।
वेरी ट्रू, वेरी ट्रू। सबको नमस्कार, आपके सारे व्यूअर्स को। आ, हमारी ये जो हिंदू कैलेंडर में <clears throat> हम तिथि आज अष्टमी है, आज नवमी है, वो उससे निर्धारित होता है जो सूर्योदय सनराइज के टाइम में चंद्रमा कौन सी तिथि में थी। हो सकता है 10 बजे सुबह चंद्रमा अष्टमी से नवमी में चला जाए, दिन नवमी से दशमी में हो, हो जाए, वो काउंट नहीं होती है। पूरे दिन में तिथि अगर चेंज हो रही है बीच में 24 घंटे में, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। हम तिथि उसको बोलते हैं सूर्योदय के तरफ चंद्रमा कौन सी तिथि में थी। तो सूर्योदय के टाइम में चंद्रमा जो है फर्स्ट नवंबर को अमावस्या में होती है और हम सबको पता है कि दिवाली जो है वो अमावस की रात है। तो अमावस जो है सूर्योदय के टाइम में फर्स्ट नवंबर को होती है, तो दिवाली जो है वो फर्स्ट नवंबर को मनाया जाएगी।
तो चलिए, जनता को ये तो क्लियर हो गया है कि दिवाली एक नवंबर को है। तो मेरा दूसरा सवाल मैम आपसे ये है कि दिवाली का मुहूर्त क्या है, कैसे कैसे करना है, वो आप क्लियर कीजिए।
हाँ देखिए, जैसे मैं थोड़ी देर पहले बता रही थी कि आ, पूरा दिन जब सूर्योदय से आएगा अमावस्या, उसके बाद अमावस्या नहीं रहेगी, प्रतिपद आ जाएगी, पर पूरा दिन ही दिवाली मनाया जाएगा। तो दिवाली खासतौर से लोग समझते हैं कि शाम के टाइम में जो है लक्ष्मी हमारे घर में पधारते हैं, तो लक्ष्मी और गणेश जी की पूजन जो है शाम को होना चाहिए। पर शाम को पाँच बजे छः बजे, जैसे आप अगर इसकी तरफ जाएंगे है ना, नॉर्थ ईस्ट की तरफ, बंगाल में, असम में, तो वो और you know संध्या काल में पूजा होती है, जल्दी जल्दी संध्या हो जाती है। आप अगर वेस्ट में जाएंगे, मुंबई में, वहाँ पे सात बजती है घड़ी में, पर अंधेरा नहीं होती है। तो बहुत सारे जियोग्राफिकल चेंजेस है। तो हम कब करें, ये बहुत अच्छी सवाल है और लोगों के बीच में ये एक कन्फ्यूजन रहती है कि because everyone doesn't know everything, right. तो जब टॉरस लग्न होती है, हर दो घंटे में जो है हमारी लग्न चेंज होती रहती है कुंडली में, तो टॉरस लग्न में लक्ष्मी जी की पूजन बहुत ही बढ़िया रहती है, क्योंकि टॉरस जो है स्थिर राशि है और टॉरस एक मनी मेकिंग, मतलब वृषभ राशि जो है वो मनी मेकिंग साइन है। तो अब मनी मेकिंग साइन जो राशि है उसमें ठहरना, लक्ष्मी बहुत चंचला है, ये हम सबको पता है कि लक्ष्मी जी एक जगह पर ठहरते नहीं हैं। तो हम स्थिर राशि में, स्थिर राशि की जो लग्न है, जो शाम को हर जगह पे अलग-अलग थोड़ा सा है, पर वो शाम की साढ़े पाँच से लेके सात बजे का जो एक मुहूर्त आती है, वो वृषभ लग्न की जो मुहूर्त है, उस लग्न में हमें लक्ष्मी जी की पूजा करनी चाहिए, क्योंकि वो धीरता स्थिरता की राशि है और उस राशि में लक्ष्मी माँ की पूजा करने से लक्ष्मी माँ आपके मतलब धन, सुख, शांति, उसकी जो है धीरता, स्थिरता और ड्यूरेबिलिटी आपकी लाइफ में ज़्यादा रहेगी। तो आप शाम के टाइम में वो आप लोग अपनी पंचांग देख लीजिएगा कि वृषभ लग्न कब उदय हो रही है, वो वैसे ही छः से सात बजे के अंदर ये चीज़ होती है, उसी टाइम में करना चाहिए। और कुछ लोग सिंह लग्न में भी करते हैं, एक आती है कि सिंह लग्न, उदय लग्न, लियो राइजिंग जिसको कहते हैं। और जिन लोगों को, क्योंकि वो आ, दिवाली की रात जो है बहुत पावरफुल रात है, सो बहुत सारे महारात्रियाँ है इसमें से, जैसे अष्टमी का रात्रि भी बहुत महारात्रि में माना जाता है जो आ, हमारे नवरात्रि में आती है। तो वैसे ही आ, जो दिवाली की रात है वो महारात्रियों में से एक रात्रि है। तो जिन लोगों को साधना में पूजा, मंत्र, तंत्र, जप, साधना में लगना है, उनके लिए लियो राइजिंग, वो भी एक स्थिर राशि है एक्चुअली। लियो राइजिंग बहुत ही सही रहती है उस टाइम में जो मध्य रात्रि में आती है, उस टाइम में जिन लोगों को भी अलग से पूजा पाठ करना है, जो साधना के लिए जप करना है, तप करना है, बहुत ही बढ़िया रहता है। तो गृहस्थों के लिए शाम के टाइम में लक्ष्मी का वो एकदम वेलकम करे वृषभ लग्न में, और जो लोग साधना में लिप्त होना चाहते हैं और आगे बढ़ना चाहते हैं स्पिरिचुअलिटी में, उन लोगों के लिए मध्यरात्रि में सिंह लग्न की जो मुहूर्त है वो है।
इस बार दिवाली पूजन पर ऐसा क्या करें जिससे धन की वर्षा हो?
हम्म, ये तो सब कोई चाहते हैं, ये तो बस क्या बताऊँ, पूरा you know Diwali is the highlight of the year, क्योंकि यही एक पूजा है जहाँ पे लक्ष्मी जी की एकदम खातिरदारी होती है। तो सारे देवताओं, तो मेरा कहना है कि लक्ष्मी जी, तो लक्ष्मी गणेश जी की पूजा करते हैं हम दीपावली के मतलब अमावस्या के रात को, और कैसे धन की वर्षा हो, पांच चीज़ें मैं बताने वाली हूँ सारे दर्शकों को। सबसे पहले तो आप लक्ष्मी गणेश जी की पूजा होती है, सबको पता है, तो वो you know sitting position में आप लक्ष्मी और गणेश जी की मूर्ति लाइए। मतलब लक्ष्मी तो ऐसे ही चंचला है, एक जगह पर ठहरते नहीं है, जिस वजह से विष्णु जी ने उन्होंने अपने you know एकदम उन्होंने अपनी हार्ट में, उन्होंने आपके हृदय में रखा है लक्ष्मी जी को। तो आप लक्ष्मी जी की बैठे हुए मूर्ति को लाइए और उसकी पूजा कीजिए। पहला पॉइंट ये है। दूसरी पॉइंट ये है कि लक्ष्मी जी को जो है ना कमल बहुत पसंद है, तो एटलीस्ट एक कमल आप उस दिन शाम की पूजा में, लक्ष्मी पूजन में, लक्ष्मी गणेश जी की पूजन में आप लक्ष्मी जी को चढ़ाइए। और लक्ष्मी जो है गधूली टाइम में कहते हैं लक्ष्मी जी आते हैं, तो आप शाम के में दरवाज़ा थोड़ी खुली रखिए गधूली टाइम में, मतलब इट्स लाइक जब सनडाउन होती है और एकदम थोड़ी गधूली time, everyone knows it, I don't want to you know explain it, तो उस टाइम में आप थोड़ी सी दरवाज़ा खुली रखिए। आपकी जो मेन मुख्य द्वार जिसको कहते हैं उसको आप थोड़ी सी खुली रखिए। और लक्ष्मी जी को कमल से रिलेटेड हर चीज़ पसंद है, तो आप मखाने का जो खीर है वो आप बना के लक्ष्मी जी को भोग चढ़ाइए। आप लक्ष्मी जी को अनार ज़रूर चढ़ाइए, ये उनको बहुत पसंद है।
और लक्ष्मी जी को साफ़ सुथरा बहुत पसंद है। जहाँ कहीं पे भी ख़ास तौर से जब पूजन है वो नॉर्थ ईस्ट दिशा में होनी चाहिए, ईशान कोण जिसको बोलते हैं, तो वहाँ पे क्लीनलीनेस, लक्ष्मी जी जहाँ पे भी शोर शराबा है और गंदगी वहाँ पे तो ऐसे भी नहीं रहेंगे, वहाँ लक्ष्मी नहीं अलक्ष्मी जी रहते हैं। तो वो तो पहले ही हम पहले से ही साफ़ सफाई शुरू कर देते हैं। तो बहुत ही neat and clean and tidy place में आप नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर पर लक्ष्मी जी की सिटिंग पोजीशन में मूर्ति बिठाइए, घी का दीपक जलाइए, उनको एक कमल कम से कम अर्पित कीजिए, उनको मखाने का खीर भोग लगाइए, अनार लगाइए और लक्ष्मी जी को आप अपनी श्रद्धा भर के मन से आप लक्ष्मी जी की पूजा अर्चना कीजिए।
तो पूजन के साथ साथ कोई ऐसा विशेष मंत्र जिसको मतलब लक्ष्मी जी खुश हो जाएं या फिर कोई ऐसा स्पेशल कोई मंत्र जिसको आप बताना चाहेंगे?
एक स्पेशल मंत्र है, एक्चुअली एक नहीं मैं बोलूँगी दो, उसमें से जो भी लोगों को पसंद आए हमारे दर्शकों को, एक तो कनक धारा स्तोत्र या अपराजिता स्तोत्र। पर मेरा कहना है कि कनक धारा स्तोत्र जो शंकराचार्य ने लक्ष्मी माता की स्तुति के लिए पाठ किया था, कनक धारा स्तोत्र नाम ही है कनक धारा, मतलब सोने का बरसात होना, ये इसका मतलब ये होता है। तो कनक धारा स्तोत्र अगर श्रद्धा भक्ति और फोकस के साथ है ना, यह मोबाइल बज रहा है, वह बच्चों को बुला रहे हैं, ऐसा नहीं, फोकस वो ही मेंटेन करता है। बाकी आपने क्या माता को चढ़ाया क्या नहीं, these are all physical exercises कि अगर आपकी आत्मा का कनेक्शन वहाँ नहीं बना तो फिर बाकी तो आपने छप्पन भोग लगा दिया, वो कोई काम नहीं आने वाला है। तो आपको श्रद्धा भक्ति और एकदम फोकस के साथ आप अगर कनक धारा मंत्र का जो वो एक स्तुति है, स्तोत्र है, उसका आप पाठ करते हैं दिवाली की रात को, तो वो बहुत ही शुभ माना जाता है। इससे लक्ष्मी माता ज़रूर प्रसन्न होंगे और आपके घर में धन की, सुख की, समृद्धि की ज़रूर वर्षा होगी।
शर्मिष्ठा जी ने बहुत कुछ बताया है दिवाली को कैसे स्पेशल बनाएं, कैसे लक्ष्मी माँ को खुश किया जाए, कैसे धन की वर्षा हो। तो मैं आशा करती हूँ कि हमारी जनता को, हमारे दर्शकों को बहुत हेल्पफुल रहा होगा उनके लिए ये। तो इस दिवाली को स्पेशल बनाने के लिए इन चीज़ों को प्रयोग में ज़रूर लाइए। तो बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके, आपने दर्शकों को बहुत कुछ बताया है दिवाली के लिए कैसे उसको खास बनाया जाए, धन की वर्षा कैसे हो। तो ABPLIVE की तरफ से आप सभी को दिवाली की ढेर सारी शुभकामनाएं।
For exclusive and insightful videos, subscribe to our new channel ABP LIVE Premium.